आप सभी लोगों का स्वागत है Sachitanand Math पे। मैं सच्चिदानंद मौर्य। हम इसमें से स्टैटिक्स जो इसका सांख्यिकी का फर्स्ट पार्ट बता चुके हैं, ये सेकेंड पार्ट है जिसमें आपको माध्यिका के बारे में बताएंगे। माध्यिका तीन टाइप का होता है और इसमें समांतर माध्य, बारंबारता, बहुलक, ये हम फर्स्ट पार्ट में बता चुके हैं। तो ये हम लोग का सेकेंड पार्ट है जिसमें माध्यिका तीन टाइप के होते हैं। कितने टाइप के? तीन टाइप के होते हैं। अब इनमें क्या करना है कि हम इसमें से पहले परिभाषा बताते हैं। और ये सांख्यिकी चैप्टर इतना आसान होता है कि छः सात आठ में तो रहता है ये सांख्यिकी, लेकिन दस में भी होता है, नाइन्थ में, और NTPC exam SSC में भी पूछा जाता है। लेकिन इसमें से किसी व्यक्ति का कोई सवाल छूटने वाला नहीं है। ये बहुत आसान होता है, इसका फार्मूला भी बहुत आसान है। बस आपको देखते रहिए, प्रैक्टिस करिए ना, तो आपका इसमें से एक भी नंबर आपका छूटने वाला नहीं है। तो माध्यिका किसे कहते हैं? इसमें पदों की, पदों को आरोही क्रम में लिखकर दोनों ओर से एक एक कर कर छोड़ना है। कैसे? जैसे आप यहाँ पे कोई आरोही क्रम नंबर ले लेते हैं, तो यहाँ से आप आरोही क्रम नंबर ले लिए, सात नंबर ले लिए। अब एक एक करके मतलब क्या होता है, एक एक का मतलब एक इधर से छोड़ेंगे तो एक वाले को इधर से छोड़ेंगे, यदि इधर दूसरा नंबर छोड़ेंगे तो इधर से भी दूसरा नंबर छोड़ देंगे। इस तरह करते हुए जैसे जैसे आप छोड़ते हुए आएंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे बीच में कोई एक नंबर बचा, जो ये नंबर अब इधर से नहीं छोड़ सकते हैं और नहीं इधर से छोड़ना है, दोनों तरफ से बराबर, और जो बीच में बच जाए उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, माध्यिका बोलते हैं, उसी को माध्यिका। तो ये तो हम लोग का ये हुआ, इसका परिभाषा हुआ। जैसे आप सवाल बनाएंगे तो सब क्लियर हो जाएगा कैसे कैसे छोड़ना है। देखिए बताएं कि पहले इधर से फर्स्ट मानते हैं तो फर्स्ट के तरफ से एक एक छोड़ेंगे और सेकेंड के तरफ से एक एक छोड़ेंगे, छोड़ते हुए बीच में चलेंगे और जहाँ पे दोनों तरफ से बराबर छोड़ेंगे, इधर तीन छूटा और इधर से तीन छूट गया और बचा कितने, बीच में चार, और इसी को हम लोग क्या कहेंगे, माध्यिका कहेंगे। तो सवाल बनाएंगे तो आपको समझ में आएगा कैसे। देखिए अगला नंबर, और ये हर एक एग्जामों में पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पे एनटीपीसी ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस को एक सवाल शाम के समय में पूछा गया है सेकेंड पाली में। तो देखिए बताते हैं, सबसे पहले इनको बनाने के लिए वही एक शर्त होता है, आरोही क्रम में लिखें। किस में लिखेंगे आप? आरोही क्रम में। और आरोही क्रम और एक होता है अवरोही क्रम।
तो आपको हम आज क्लियर कर देते हैं कि आरोही क्रम क्या होता है, अवरोही क्रम क्या होता है, ताकि आपको जिंदगी में कभी भूलने की बात ना आए, यानी आप कभी जिंदगी में इसे भूले ना। तो कैसे याद होगा, देखिए इसमें से आप इस अक्षरों को गिनेंगे तो तीन आप कहेंगे इनमें से अक्षर मिलता है। कितने मिलते हैं? तीन। और ये वाले में गिनिए चार, तो इनको आप क्या कहें तीन, और इनको गिनेंगे तो मिलेगा चार। सबसे छोटा कौन है, तीन है कि चार? तो आप मन में अपने इसको क्या करेंगे, कभी भी लिख कर क्लियर कर सकते हैं कि सबसे छोटा कौन है। और आपको बड़ा छोटा से मतलब नहीं, नंबर आपको बता देता है कि आरोही क्रम का मतलब होता है कि सबसे छोटे वाले नंबर को पहले रखा जाए। क्लियर है? और आरोही क्रम का मतलब होता है, देखिए बड़ा है ना, इससे आरोही से ये बड़ा है, तो आरोही का मतलब होता है कि बड़ा नंबर पहले रखा जाए। तो ये आपको संकेत करता है, यानी इंडिकेट करता है। तो इसके जरिए आप कभी भूलेंगे नहीं, और कभी भी लिख कर इनके अक्षरों को गिन के आप क्लियर कर सकते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। अब हम यहाँ सवाल बनाते हैं, तो आरोही क्रम में हम लोग लिखेंगे तो सबसे पहले इनमें क्या होना चाहिए, छोटा। तो सबसे छोटा देखिए इसमें कौन है, सबसे छोटा यहाँ पे नौ है। क्या है, नौ है, तो हम यहाँ पे नौ ले लेते हैं, नहीं आठ है, पहले आठ मिलेगा, उसके बाद नौ, नौ के बाद दस, दस के बाद ग्यारह, और ग्यारह के बाद कौन नंबर छोटा है, बड़ा है, ग्यारह के बाद दो तेरह तेरह नंबर है। कितने हैं, तेरह तेरह नंबर है। उसके बाद देखिए यहाँ बीस, तेरह तेरह के बाद कितने नंबर हैं, बीस नंबर है। तो आप यहाँ पे बीस लिख लीजिए। हम आपको बताएं कि दोनों तरफ से एक एक छोड़ना है, यानी बराबर बराबर छोड़ना है। इधर से हम एक नंबर छोड़ देते हैं तो इधर से भी हम लोग एक नंबर छोड़ेंगे। यानी माध्यिका बनाने के लिए आप लोगों को फर्स्ट वाले में, यानी फर्स्ट टाइप का जब बनाएंगे तो इसमें क्या करना होता है, सबसे पहले आरोही क्रम में लिखेंगे ना, तो हम आरोही क्रम में लिखिए। दूसरा बात, इधर से फर्स्ट छोड़े, अब इधर से एक और छोड़ दीजिए फर्स्ट, इनको सेकेंड छोड़िए। अब इधर से बढ़ते हुए आएंगे तो तीसरा छोड़े, और इधर से जाएंगे तो तीसरा, यानी तीन हम लोग इधर से छोड़ दिए और तीन इधर से छोड़ दिए, दोनों तरफ से बराबर एक एक करके तीन छोड़ दिए। बचा कितना, बीच में बचा है ग्यारह।
जो ग्यारह आप दोनों तरफ से हम लोग छोड़ेंगे नहीं, अब कैसे छूटेगा, छूटने वाला तो नहीं है। यदि इधर से छोड़ते हैं तो इधर नहीं छोड़ पाएंगे। आज जब यही बराबर दोनों ओर से बांटेंगे नहीं, गलत बांट देंगे तो हम लोग का माध्यिका सही होगा नहीं। तो हम लोग अब इसको क्या कहेंगे कि ग्यारह हम लोग को क्या हुआ, यही हम लोग का माध्यिका हो जाता है। ग्यारह हम लोग का माध्यिका, जो ऑप्शन सी में दिया है। ठीक है, कुछ समझ में आया होगा, यदि नहीं आया होगा तो अगला सवाल देखिए समझ में आएगा। देखिए अगला नंबर का माध्यिका क्या है ना, तो सेम जो प्रोसेस जो रूल बताए थे सेम वही है माध्यिका निकालने का, कि हम सबसे पहले इनको किस में करें, आरोही क्रम में करें। तो आरोही क्रम में हम लोग इनको करते हैं तो सबसे पहले इनमें देखेंगे सबसे छोटा नंबर कौन है, तो कहेंगे तीन है, तीन लेंगे। उससे बड़ा नंबर कौन है, तो चार और चार और पांच है, तो एक चार लेंगे और एक चार और एक पाँच। आप भी हमारे साथ ही करते हुए आगे बढ़ सकते हैं, बहुत कठिन सवाल नहीं है। तो यहाँ पे पहले तीन लिए, दो चार हो गया और एक पाँच, और यहाँ पे एक छः हो गया। छः के बाद तीन यहाँ पे सात है, कितना है, तीन यहाँ पे सात है, एक दो तीन, उसके बाद एक बारह। हम लोग इनको किस में सेट कर दिए, आरोही क्रम में। आरोही क्रम में करने के बाद अब हम लोग क्या करते हैं कि दोनों तरफ से बराबर छोड़ेंगे। तो इधर से जैसे हम यहाँ दो पार्ट इधर से छोड़ दिए, छोड़े दो पार्ट, तो दो पार्ट इधर से छोड़ देंगे। उसके बाद अभी बचा है बीच में तो और आगे बढ़ाएंगे दो। यदि आप छोड़ते हैं, कितना छोड़ा जाए, हाँ दो छोड़ दीजिए, तो दो इधर से भी छोड़ेंगे। तो देखिए दोनों तरफ से बराबर का मतलब इधर भी चार छोड़े हम लोग, यानी इस पा इस तरफ चार छोड़ दिए तो इधर भी चार छोड़ दिए, बचा कितना, बीच में अब सिंगल एक ही बचा है, तो सिंगल एक बचा है तो दोनों तरफ तो उसको बराबर एक एक छोड़ नहीं सकते, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग माध्यिका कहते हैं। यानी छह हम लोग का क्या हुआ, माध्यिका हो गया, जो ऑप्शन डी में दिया गया। समझ में आया? अगला नंबर देखिए, और भागिए ना, समझ में आएगा तो लाइक कीजिएगा, और न समझ में आए तो कोई दिक्कत और कोई जरूरी नहीं है। अगला नंबर देखिए, निम्नलिखित संख्याओं की माध्यिका ज्ञात कीजिए। सेम नियम और प्रोसेस वही है। पहले अब इनको हम लोग क्या करें, इनको हम लोग आरोही क्रम में करें। तो आरोही क्रम में करेंगे, सबसे इसमें छोटा नंबर कौन है उनको करते हैं।
तो इनमें सबसे छोटा नंबर यहाँ पे सोलह है, सोलह, सत्रह और अठारह और उन्नीस, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। लिखते समय आप ध्यान देंगे कि आगे पीछे तो कोई न छूट जाए, नहीं तो गलत होगा ना, तो इतना ध्यान दीजिए कि छूटे ना। तो सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, अब यहाँ पे बीस है, बीस के लिए बीस से बड़ा कौन नंबर है? बीस से पच्चीस है और अट्ठाईस, पैंतीस, पच्चीस, अट्ठाईस, पैंतीस, पैंतीस नहीं तीस है, तीस के बाद पैंतीस, पैंतीस के बाद अड़तीस। हम लोग इतना लिखे गिन लेंगे कि अधिक तो नहीं हम लोग लिख लिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस नंबर है जो हम लोग यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस हम लोग सवाल आरोही क्रम में सही किए। अब क्या करना है, दोनों तरफ से बराबर छोड़ना है। तो हम लोग इधर से चार छोड़ देते हैं, देखिए चार छोड़े, यहाँ जहाँ जहाँ तीर पे लगाए तो इसका मतलब एक एक नंबर छोड़े, तो हम लोग इधर से भी चार छोड़ देते हैं। हो गया, बचा इधर कितना, बीस और पच्चीस, सही बात। तो बचा हम लोग का बीस और पच्चीस, तो एक इधर से छोड़ देते हैं और इधर से एक छोड़ देते हैं, तो बीच में तो कुछ बचेगा नहीं। तो हम लोग को कुछ मिलना चाहिए तब तो माध्यिका निकालेंगे, जब कुछ बीच में बचेगा नहीं तो कोई फायदा नहीं है माध्यिका का। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि इधर भी एक नहीं छोड़ेंगे, इधर नहीं छोड़ेंगे, देखेंगे कितना नंबर बचा, तो बीच में दो नंबर बचा, इन दोनों को जोड़ लीजिए, बीस और पच्चीस को जोड़ेंगे तो कितना होगा, पैंतालीस होगा। दो नंबर जोड़े हैं ना तो दो से भाग देंगे, तो दो से भाग देंगे, क्लियर है। अब जैसे दो से भाग इनमें देंगे तो क्या बार जाएगा, दो दूना के चार, और दो दूना के चार बचे, अब एक बचेगा भाग नहीं जाएगा तो दशमलव लगाएंगे, और दो पाँचे दस, यानी बाईस दशमलव पाँच एक्यूरेट इनका आंसर मिलता है। अब हम लोग ऑप्शन में देखेंगे, जो दोनों को जोड़कर दो से भाग दिए, दो से क्यों दिए कि दो का हम अंकों को जोड़े हैं तो दो ही से भाग देंगे, और जो भाग देने के बाद जो मिलता है वही हम लोग का उत्तर हो जाएगा। कैसा? माध्यिका, हम लोग माध्यिका निकाल रहे हैं। अब हम लोग का ऑप्शन में देखिए बी नंबर सही है। समझ में आया कैसे निकालते हैं? जब आपको समझ में आ जाए ना तो इतना तीर बनाने का लिखने का जरूरत आपको नहीं है, सीधे ऑप्शन काटिए उसी जगह हल करिए ताकि कम समय तक आप सवाल को बना लें। अगला नंबर, अगला नंबर आरोही क्रम आंकड़ों की माध्यिका तिरसठ है तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। ये आरोही क्रम कर दिया गया है, आरोही क्रम कर दिया गया है, आपको बताना है किसका मान, और माध्यिका भी दिया गया है और यक्स का मान, माध्यिका पता है तिरसठ और यक्स का मान निकालना है आपको। तो कैसे निकालेंगे देखिए, अब इधर से आप इनको मान के चलिए चार नंबर छोड़ दिए, कै पार्ट छोड़े, चार छोड़ दिए। जब इधर से चार छोड़ेंगे तो इधर से भी चार छोड़ दीजिए, एक दो तीन चार, चार नंबर इधर से हम लोग छोड़ दिए, चार नंबर इधर। नियम तो यही है कि दोनों तरफ से बराबर छोड़ा जाए। बचा कितना? अब हम लोग एक एक दोनों तरफ से छोड़ते हैं ना तो हम लोगों के लिए कुछ मिलेगा नहीं, हम लोग को कुछ मिलेगा नहीं, लेकिन हम लोग को कुछ चाहिए, इसलिए तो हम लोग मेहनत कर रहे हैं कि हम लोग को क्या चाहिए, माध्यिका चाहिए। तो अब हम लोग को मिला यक्स कामा दो नंबर मिले, इनको जोड़ेंगे यक्स प्लस यक्स प्लस टू और दो से भाग देंगे, दो से भाग देंगे। क्यों देंगे? जब दो नंबर जोड़ते हैं तो दो ही से भाग देंगे। लेकिन शर्त कहा इनमें दिया है कि माध्यिका तिरसठ, यानी इनके बराबर कितना दिया है यहाँ पे तिरसठ दिया है, तो इनमें से यक्स का मान आप निकाल दीजिए, यक्स का मान आप निकालिए। देखिए इसको अब यहाँ पे बनाने के बाद एक बात आपके मन में आता होगा, जानते हैं कौन मन में आपका आता होगा वो बात, ये समीकरण बन गया क्लास छः का, क्लास छः का समीकरण बन गया और समीकरण से आप हल कर सकते हैं और कितना अच्छे ढंग से आप समीकरण को आगे पीछे कर सकते हैं तो करिए इसको। देखिए यक्स को यक्स में जोड़ेंगे, अब यहाँ पे चर आ गया ना, इसको हम लोग चर कहते हैं और दो को अचर, तो दो को यक्स में नहीं जोड़ेंगे, चर को चर में, तो एक इनके आगे एक रहता है और इनके भी आगे, तो एक और एक दो, तो टू यक्स प्लस दो होगा और नीचे कितना है दो बराबर तिरसठ। देखिए दो इन दोनों पक्ष में है तो दो को कॉमन कर लीजिए, बहुत ज्यादा घटाने का गुणा भाग का जरूरत नहीं है। दो कॉमन करेंगे तो कितना होगा दो, और यहाँ पे बचेगा यक्स और प्लस वन और बटे में दो, दो से आप इनको कैंसिल करा दीजिए, बचा कितना इधर तिरसठ, सही है। और यक्स प्लस वन, तो यक्स का मान जैसे निकालेंगे तो एक इधर जाएगा तो घट जाएगा तिरसठ में, यानी यक्स बराबर हो जाएगा कितना, एक जैसे उधर भेजेंगे तो तिरसठ में से एक कम होगा तो हो जाएगा बासठ आपका, कितना बासठ। तो यक्स का मान बासठ आपको मिला जो ऑप्शन ए में दिया गया है। समझ में आया? और जब मेरे बड़े भाई समझ में और मेरी बड़ा बड़ी बहन समझ में आता हो तो एक एक लाइक तो मारते रहिए, ताकि हम लोग का भी हौसला बनते रहे कि हम लोग भी कुछ सवालों को जानते हैं और कुछ लोगों को समझा पाते हैं। तो अब हम यहाँ पे चौथा नंबर बनाए, अगला नंबर देखिए, अगला नंबर है, इनमें से सेम यदि हम पीछे वाला जो सवाल बनाए हैं इससे मैच कर रहा है, यदि आप चाहेंगे तो वो अगला नंबर आप बना सकते हैं, यानी ये चौथा नंबर है और सेम इसी तरह ये पांचवा नंबर में आप इनको बना सकते हैं। ठीक है, यदि हमारे बनाने से पहले आप बना लेते हैं, मैसेज कर दीजिए ताकि हम बना लिए। आप कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले तो हम लोग इनको, ये हम लोग का सब जो सवाल है आरोही क्रम में कर दिया गया है, आरोही क्रम में दिया गया है सीरियल नंबर से। तो देखिए यहाँ से आप छोड़ना स्टार्ट कीजिए, चार नंबर है छोड़ दीजिए, इधर से भी चार नंबर है तो छोड़ दीजिए चार, बचा कितना है देखिए सौ प्लस यक्स बचा है। शर्त में दिया गया है कि माध्यिका नब्बे, एक सौ नब्बे है, माध्यिका एक सौ नब्बे है तो आप एक सौ नब्बे लिख लेंगे। यक्स का मान बताना है, देख लीजिए यक्स का मान बताना है, सवाल बहुत आसान। अब यहाँ यक्स सौ प्लस यक्स है ना, तो दोनों एक ही है, देखिए यहाँ से काम है, ये दोनों एक ही है। अब यहाँ पे आप गलती नहीं करेंगे, ये मत कीजिएगा कि सौ प्लस यक्स तो बटे में दो, यदि इस तरह करते हैं तो आपका उत्तर मिलेगा नहीं, आप चक्कर मारेंगे तो चक्कर मारने की जरूरत नहीं है, सीधे आप बना लेंगे इनको, आप ट्रांसफर कर देंगे जैसे समीकरण बनाया जाता है। जैसे 100 उधर जाएगा तो यक्स बराबर एक सौ नब्बे माइनस सौ, तो यक्स बराबर नब्बे, यानी यक्स का मान हम लोग पता कर लिए। मेहनत करेंगे तो आप ही बना सकते हैं। तो हम लोग का सी नंबर सही हो जाता है। अगला नंबर देखिए, ये तो सवाल ये वर्गमूल का है, बीच में आ चुका है। यदि आप लोगों का मत विचार होगा तो इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे। कैसे वर्गमूल किया जाता है एक सेकेंड देख लीजिए। सबसे पहले तो इनका ये तो बताना नहीं, तो एक वर्गमूल करेंगे, जो नंबर यहाँ दिया रहता है उसको लिख लेंगे, जो नंबर दिया है वो लिख लेंगे। जितने नंबरों पे बार दिया गया है उतने नीचे नौ लिख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे वर्गमूल लिखा है तो वर्गमूल का यहाँ पे संकेत लगा देंगे। अब इसको थोड़ा सा आगे यदि करना चाहें तो अंडर रूट चार है और नीचे अंडर रूट नौ है। अंडर रूट चार में जो बात रहता है, यानी अंडर रूट चार जो रूट से बाहर आता है, फ्री होता है, तो उसका मान दो होता है, और तीन अंडर रूट से फ्री होता है नौ, तो उनका मान तीन मिलता है। और जैसे इसमें आप भाग देंगे तो जीरो दशमलव छः छः ये रिपीट करना स्टार्ट कर देता है। अब चल दिया, वो मानने वाला नहीं है तो रिपीट करता है। अब हम लोग को इतना पार्ट तो लेना होगा दो, तो हम यहाँ पे जीरो दशमलव दो लेंगे, लेकिन जो आगे रिपीट कर रहा है बारों बार, इनका हम लोग का व्यवस्था करते हैं। ये रैकिंग का सवाल है, रैकरिंग बार जिसे कहते हैं ना। तो अब जितना रिपीट करता है उसके लिए एक व्यवस्था है कि केवल इस पे एक लकीर मारिए, जिसको हम लोग कहते हैं बार, और यही हम लोग का उत्तर हो जाता है, यही हम लोग का उत्तर हो जाता है। अगला नंबर अपना सवाल पे चला जाए। अब निम्नलिखित आंकड़ों की Madhya ज्ञा-, माध्यिका ज्ञात कीजिए। आप देखिए दूसरे टाइप का यह सवाल है, ये भी माध्यिके है लेकिन टाइप दूसरा है। तो अब हम लोग इसमें से क्या करते हैं कि यहाँ पे यक्स का मान दिया है और एफ का मान दिया है, तो हम लोग को माध्यिका ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करते हैं, तो इस तरह का जो माध्यिका ज्ञात करने का जो थोड़ा सा रूल्स और नियम है बहुत सेम है, अंतर नहीं है, बस मामूली सा अंतर है मेरे बड़े भाई। और आपको समझते हुए आगे बढ़ना है ताकि आप लोग को भी कामयाबी मिले। कैसे इस तरह का आप हल करेंगे। अब जैसे यहाँ पे यक्स का मान दिया है और एफ का मान दिया है, और जो यहाँ पे हम एक लाइन एडवांस बनाए हैं ना, ये एडवांस आपको ये लाइन exam में मिलेगा नहीं। हम तो इसको लिखते समय बना लिए कि हमको लिखना नहीं पड़ेगा, हम भर लेंगे, आपको मिलेगा नहीं, आपको वही दो मिलेंगे, यक्स और एफ। और यक्स और एफ मिलते हैं तो आप इसमें क्या लिखेंगे, इसमें सी एफ संचयी बारंबारता, क्या लिखेंगे, सी एफ यानी संचयी बारंबारता इसमें आप लिखेंगे ना, यानी अगले कॉलम में संचयी बारंबारता आपको लिखना होगा, बनाना होगा। तो हम लोग संचयी बारंबारता कैसे निकालते हैं आप देखेंगे। तो संचयी बारंबारता का जो कॉलम है भरने के लिए, इसमें से एक ऑफर आता है कि जो इसमें एफ नंबर है वो केवल बिना कुछ किए एक एडवांस आप रख लें। तो हम यहाँ पे एक नंबर रख लेते हैं, यानी यही ऑफर है आपका कि संचयी बारंबारता जब आप निकालेंगे, आप यक्स का मान मिला हो, एफ का मान मिला हो, तो सी एफ जब आपको निकालना होगा तो सी एफ निकालने के लिए सेम हम लोग पहले वाले नंबर का एफ का दो नंबर रख लेते हैं। अब अगला पॉइंट क्या करते हैं, जैसे हम यहाँ पे दो रखे, अब अगला ये वाले कॉलम भरना होगा तो एक को इनके साथ जोड़ना होगा, यानी एक को जो ऐसे इनके साथ जोड़ेंगे तो हम लोग को कितना मिलता है, तीन। यही छोटी बात इसमें रिपीट करेगा ना। तो देखिए जैसे दो में एक को जोड़ेंगे इनके साथ तो कितना मिला, तीन मिला। तीन में तीन को जोड़ेंगे तो छह मिलेगा आपको, कितना मिलेगा, छह मिलेगा। ध्यान दीजिएगा कैसे चल रहा है ना। और उसी तरह जैसे जैसे नीचे जाएंगे बढ़ता हुआ छह चार दस और दस दो बारह, हो गया क्लियर। तो हम लोग क्या पाए, कैसे जब माध्यिका आपसे पूछा जाए यक्स का मान हो एफ का मान हो तो सी एफ संचयी बारंबारता आपको निकालना होगा, सी एफ। तो सी एफ हम लोग कैसे करते हैं, पहले नंबर ये ऑफर है कि एक आप भर लीजिए, उसके बाद नीचे वाले टर्म को एक एक जोड़ते हुए नीचे आप जाएंगे ना। तो जैसे नीचे जाएंगे तो देखिए यहाँ पे बारह मिला, लेकिन आप इनमें से एफ का मान भी जोड़ेंगे यानी सिग्मा एफ यहाँ पे सिग्मा एफ नहीं, अब यहाँ पे सिग्मा एन होगा, यह नंबर हो जाएगा, तो ये भी आपको बारह मिलेगा। कितना नंबर मिलेंगे? बारह मिलेंगे, यानी एन का मान पता चल गया। तो इस तरह का माध्यिका कैसे बनाएंगे, बहुत मामूली सा लिखेंगे तो ज़्यादा, लेकिन उससे घबराना मत, वो लिख के मिटा देंगे, उससे कुछ मतलब नहीं है और सवाल आपको समझ में आएगा। देखिए तो इस तरह का जब बनाना होता हम लोग तो माध्यिका निकालते हैं कैसे, माध्यिका बराबर, और माध्यिका को हम लोग क्या कहते हैं, संकेत में यम से कहते हैं, तो हम यहाँ पे यम लिख दिए बराबर, यहाँ पे लिखेंगे सम यानी यन बटे में दो, तो ऊपर को यन जहाँ पे लिखा है ना वहाँ पे सम, सम बटे में दो होता है, तो हम लोग सम के बाद छोड़ेंगे, लिखेंगे यन बटे में दो, तो यन का मान यहाँ पे बारह मिल चुका है, कितना है बारह, लेकिन ये हम लोग का ये फर्स्ट फार्मूला है। सेकेंड है हम लोगों का, देखिए कि जब सेकेंड यानी इस तरह का जब हम लोग को सम मिल जाता है यन का मान, तो ये वाला नियम लगा लेंगे, और विषम मिलेगा तो क्या करेंगे, उसके लिए माध्यिका एन प्लस वन बटे में टू। क्लियर है? आप देखते रहिए, इन्हें मिटाएंगे आपसे कोई मतलब है नहीं, हम दिखा रहे हैं, इनको मिटा देंगे, इसे कुछ मतलब लेना देना आपको जिंदगी में नहीं पड़ेगा कि सम विषम के लिए क्या करते हैं, सम के लिए क्या करते हैं, इससे मतलब कोई नहीं। हम लोग का एन का मान बारह है तो हम फर्स्ट में रखते हैं बारह बटे में दो, जैसे कटाएंगे तो मिलेगा छः, यानी माध्यिका आपको छः मिला ना, माध्यिका छः मिलता है। लेकिन आप यहाँ पे अब एक बात देखेंगे, आपको सम यदि न मिलता हो तो एक जोड़ लीजिएगा। आप सुनिए, यदि आपको यहाँ पे बारह न होकर तेरह मिल जाता है एन का मान, तो हम लोग कभी भी सम देखते हैं, विषम से मतलब नहीं है। तो मेरे बड़े भाई यहीं पे आप ध्यान दीजिए कि जब आपका सम न हो तो एक जोड़ लेंगे, और हमको सम और विषम से कोई मतलब नहीं है। इतना जानिए कि जब आपको सवाल बनाना हो तो सम पे बनाना है, विषम पे नहीं। तो अब यहाँ पे बारह है तो हम लोग को कुछ करना ही नहीं है, तो माध्यिका बराबर कितना हुआ, एन का मान बारह है तो कुछ नहीं करना है, छह मिल गया। तो यम का मान जैसे आपको छह मिलता है, अब हम लोग एक काम करेंगे, देखेंगे कि छह इसमें कहाँ है।
तो संचयी बारंबारता में यहाँ पे छह है। इसी लाइन में सीधे आएंगे और इसी लाइन में सीधे कहाँ तक आएंगे, कभी गलत से यफ में मत देखिएगा, कभी देखा जाता है तो यक्स में। तो यक्स में यहाँ पे छह के सामने कौन नंबर है, पांच, जो यही हम लोग को क्या मिलता है, यम, यानी माध्यिका यम बराबर क्या हुआ, माध्यिका यम बराबर छह पांच, ये हम लोग का उत्तर हो जाता है, यही हम लोगों का उत्तर हो जाता है। तो हम लोग माध्यिका पा चुके हैं। थोड़ा सा समझ में आया होगा, न आया हो तो एक बार और करते हैं, जैसे आप क्लियर हो जाएगा अगला नंबर। थोड़ा सा समय दीजिए। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे माध्यिका दिया गया है, तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग सी एफ निकालेंगे। तो सी एफ निकाल दिए। जैसे अब सी एफ आप निकालते हैं तो सी एफ निकालने के लिए पहला ऑफर होता है कि इसमें का एफ नंबर को उसी तरह बिना कुछ करे रख लेंगे, तो रख लिए आप। उसके बाद हम लोग अब आठ को इनके साथ जोड़ेंगे, आठ दो दस और तीन तेरह, तेरह के साथ छह जोड़ेंगे। जैसे जैसे जोड़ते जाएंगे उसी तरह आप नीचे कुछ नंबरों को पाएंगे और लिखिए उन्हीं को। उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस में तीन जोड़ेंगे तो बाईस, और बाईस में दो जोड़ेंगे तो चौबीस, चौबीस में एक जोड़िए पच्चीस, पच्चीस में एक जोड़ेंगे छब्बीस। तो आप इनको सिग्मा एन का मान जोड़ेंगे तो छब्बीस मिलेगा। यहाँ पे ध्यान से देखिए, यानी संचयी बारंबारता के जो लास्ट में आता है और जो सिग्मा एन का मान इन्हीं के बराबर होता है। आप इनको जोड़ते समय देखेंगे कि कुछ कम भी मिल रहा है ना, तो यहाँ से आप समझ सकते हैं, इंडिकेट कर सकते हैं कि हम लोग का सवाल गलत है कि सही। समझ में आ गया? तो यहाँ से आप मिला सकते हैं। तो देखिए अब हम लोग को क्या चाहिए, माध्यिका चाहिए। तो माध्यिका के लिए हम लोग क्या करते हैं, माध्यिका यम से कहते हैं बराबर। अब यहाँ पे देखेंगे 26 मिला है तो हम लोग को तो सम ही मिला है, विषम से कुछ मतलब नहीं है। यदि विषम मिलता तो एक हम लोग जोड़ लेते हैं, और सम विषम से मतलब नहीं। कभी भी हम लोग बनाएंगे तो सम पे बनाएंगे, तो सम हम लोग का मिला है। तो यहाँ पे 26, 26 में 2 से भाग दे देंगे तो 13 मिलेगा। कितना मिला, 13। अब देखेंगे कि सी एफ में 13 कहाँ लिखा हुआ है, तो सी एफ में तेरह यहाँ पे आपको मिल रहा है इसी लाइन में, और इसी लाइन के सामने आप आइए तो कहेंगे कि सात मिलता है। किसमें? टर्म यक्स में। टर्म यक्स में सात मिला, जो यही क्या है, यम का मान। तो आपका माध्यिका क्या हुआ? सात। ये हम लोग का उत्तर हो जाता है। समझ में आया कि किस तरह हम लोग माध्यिका निकालते हैं? सबसे पहले आपको यक्स का मान और एफ का मान मिलेगा, सी एफ निकाल लेंगे। सी एफ के लिए सेम वही नंबर रिपीट कर देंगे, फर्स्ट को उसी तरह रखेंगे और को जोड़ते हुए नीचे जाएंगे और एन का मान पाएंगे और एन में दो से भाग देंगे तो हम लोग को सी एफ पता चलेगा, जो नंबर इसमें कहाँ है सी एफ में ना, संचयी बारंबारता में, तो तेरह नंबर इसमें मिलता है। इसके सामने आएंगे और यक्स टर्म में जो रहता है इसके सामने वही वाला माध्यिका होता है, तो हम लोग को मिला सात। अगला नंबर देखिए, यहाँ पे टाइप थ्री आ गया, यानी तीसरे तरफ का वर्ग अंतराल, ठीक है। तो हम लोग माध्यिका में तीसरे टाइप के सवाल बनाने हम लोग जा रहे हैं और इसको बनाने के बाद हम लोग का सवाल पूरा खत्म, यानी माध्यिका हम लोग कंप्लीट पढ़ चुके हैं। जो मेरे बड़े भाई इसमें से न पढ़े हो तो सेकेंड उसमें जाइए, पार्ट फर्स्ट में, उसमें से आप सब देख लेंगे, बना चुके हैं और आपके पास पहुंचा चुके हैं। तो इतने सवालों में सबसे थोड़ा सा मान के चलिए तो कठिन से कठिन टाइप सी पड़ता है। क्यों कठिन पड़ता है? इसमें कुछ जोड़ने के बस प्रोसेस नहीं, यदि आप जोड़ने वाला काम कर लेंगे, निकालने वाला, जैसे यहाँ पे माध्यिका का मान यानी फार्मूला यहाँ पे लिख चुके हैं, L one, L one minus L two, L one minus L two. तो इसमें आपको क्या करना है, बस वही काम करना है, L one minus L two बस, यानी पाने वाला निकालने वाला यदि आप काम कर लेंगे, यम क्या होता है, सी क्या होता है, तो आप सवालों को बहुत आसान पूर्वक कर लेंगे ना। तो आप देखिए इससे घबराएंगे नहीं, हम बता रहे हैं आपको, सब देखना है बस, समझ में आ जाएगा। देखिए सबसे पहले यह लाइन आपको तो पता नहीं होगा, तो आप इसमें से सी एफ निकाल लेंगे, संचयी बारंबारता आपको निकालना होगा। तो संचयी बारंबारता निकालते समय पहले वाले में तो एक ऑफर मिलता है, जो एफ को कुछ बिना छेड़छाड़ किए इसमें भर लेना होगा, तो आप इसमें भर लेंगे। अगला नंबर प्रतीक को इसमें जोड़ेंगे, ऐड करेंगे, तो छः और पाँच ग्यारह, यही काम करना है। और ग्यारह में दस जोड़ेंगे तो इक्कीस।
इक्कीस में पंद्रह जोड़ देंगे तो दो और एक तीन और पाँच और एक छः, छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस में नौ जोड़ेंगे तो छत्तीस चार चालीस और पाँच पैंतालीस, तो पैंतालीस और पैंतालीस में पाँच जोड़ेंगे तो पचास। अब यहाँ से आप एक काम करेंगे, जब इतना मिल गया तो आप सिग्मा एन का मान पता चल गया, कितना मिला पचास, यानी इस लाइन को जोड़ेंगे तो पचास मिलेगा, और जो कि यहाँ पे दिया गया है, यानी संचयी बारंबारता का जो यहाँ नंबर होता है ना, वही इसको जोड़ेंगे तो मिलेगा। तो आप यहाँ से अपना सेट कर सकते हैं कि हमारा सवाल सही है कि गलत। तो हम लोग को जैसे यहाँ पे यम का मान यहाँ निकालना चाहेंगे तो यम बराबर होता है एन बाई टू का जगह पे हम एन के जगह पे कितना रखें पचास, और पचास में दो से भाग देंगे तो मिलेगा पच्चीस, यानी यम का मान पता चल गया, मिल गया। अब देखेंगे कि पच्चीस कहाँ इसमें है, पाँच में तो है नहीं, ग्यारह में भी नहीं होगा, इक्कीस के भी अंदर नहीं होगा, छत्तीस छत्तीस के अंदर हो सकता है, अब होगा तो हम कहेंगे कि जहां यहाँ पे छत्तीस मिला तो छत्तीस के अंदर आइए, तो जो यहाँ पे पंद्रह है ना वो क्या होगा हम लोग का यफ होगा, यानी यफ बराबर पंद्रह। देखिएगा यफ बराबर पंद्रह, यानी यफ का मान मिल गया है पंद्रह। अब देखिए, और इसी के आगे आप आएंगे तो इनको हम लोग कहते हैं एल वन, यानी इसी के लाइन में जो सामने दिया गया है ना टर्म में, तो फर्स्ट वाला है एल वन और सेकेंड वाला एल टू। देखिए भी हम लोग को क्या चाहिए, हम लोग को एम मिला है, एफ मिल गया, एल वन मिला, एल टू मिल गया, अभी सी पता नहीं है। तो सी कहाँ से हम लोग पाते हैं, जो यहाँ पे छत्तीस में जिसमें जो नंबर है ना उसके ऊपर वाले को हम लोग सी कहते हैं, ऊपर वाले को सी कहते हैं। अब हम लोग को सब पता हो चुका है, अब फार्मूले में रख लीजिए। एल वन का मान देखिए यहाँ से कितना है, पच्चीस है, plus L one minus L two, यानी L one minus L two पच्चीस, यहाँ पे तीस और पच्चीस का अंतर करेंगे तो तीस में से पच्चीस कम करते हैं तो पाँच मिलता है, जो हम यहाँ पे पाँच रख लेते हैं। और एफ का मान आप कहाँ से पाए थे इस लाइन का, एफ में पंद्रह, तो पंद्रह ले लीजिए। यम का मान देखिए कितना है, पच्चीस, तो पच्चीस होगा। केवल आपको इसमें रखना है और रखने और ढूंढने आ गया ना तो सवाल तो कभी छोड़ेंगे नहीं, बना लेंगे, बस यही करना है। और इसमें कोई बहुत माथा पचीसी करने की जरूरत नहीं है। सी का मान छत्तीस से ऊपर वाले नंबर को जहां भी आप पाएंगे तो उससे ऊपर वाले को सी कहते हैं, तो इक्कीस है। अब इसी को तो हल कर देना है, कठिन क्या है, कठिन नहीं है, हल कर लीजिए, हो जाएगा। अब इसको जैसे आप हल करेंगे तो यहाँ पे पच्चीस, पाँच एकम पाँच, पाँच तिहाई पंद्रह, तीन हो गया। पच्चीस में से इक्कीस कम कर देंगे तो चार मिलेंगे, तो यहाँ पे आप चार लिख लीजिए। इतना का हल कर दिए, तीन से भाग दीजिए चार में, तो कै बार जाएगा, एक बार, तीन एकम तीन, बच्चा आपके पास एक, अब जाएगा नहीं, दशमलव लगा लीजिए तो दस हो जाएंगे, दस में आप भाग देंगे तो तीन तीन मिलता है, यानी चार में तीन से भाग देंगे तो एक दशमलव तीन तीन मिलता है। अब हम लोग का बचा कितना है इधर, पच्चीस बचा है प्लस एक दशमलव तीन तीन, और जैसे जोड़ेंगे तो पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस दशमलव तीन तीन, यानी हम लोग का माध्यिका पता चल गया कितना, छब्बीस दशमलव तीन तीन, यही उत्तर होगा, राइट। यदि सवाल समझ में आया होगा तो एक लाइक कमेंट कीजिए, और इस तरह का सवाल हम कंप्लीट कर चुके हैं, जो बचा होगा अगले दिन आप लोगों से मिलेंगे। इसके लिए मेरे बड़े भाई धन्यवाद।